प्रिय भाई बहनों, आपका फिर से स्वागत है कि आप इस वचन को सुने। हमने पिछले एपिसोड में जो विनम्र एक आशीषित विश्वासी पार्ट वन में देखा था कि किस प्रकार से परमेश्वर आपके और मेरे जीवन में, विश्वासी के जीवन में दीनता, नम्रता, विनम्रता चाहता है। और एक डेफिनेशन भी, एक परिभाषा भी मैंने आपको दिया था, शायद आपको याद होगा। वो फिर से मैं याद दिला देता हूँ कि विनम्रता वो सद्गुण है, वो गुणवत्ता है जो अपनी अपनी सारी महत्वता से बिल्कुल स्वतंत्र होकर परमेश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण और दूसरों के प्रति पूर्ण निष्ठा के साथ एक सकारात्मक सोच और मानसिकता का होना। और परमेश्वर यही चाहता है आपके और मेरे जीवन में कि हम इसको उसी प्रकार से देखें और इस प्रकार से एक विनम्र व्यक्ति बन सकें। मसीही जीवन का एक आधार है। और हमने कई बातों को देखा था इसके संबंध में। आज मैं उसी का दूसरा भाग पार्ट टू मैं आ, देखने को जा रहा हूँ और आशा है कि आप इस पर ध्यान देंगे। हमने देखा कई बातों को कि किस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह इन बातों को हमारे जीवनों में चाहता है, क्योंकि वो खुद एक एग्जाम्पल, एक आदर्श हमारे लिए छोड़ गए। हम देखते हैं अब आगे कि जो विनम्रता है, दीनता है या नम्रता है, वो पवित्र आत्मा के फल का एक भाग भी है। मैं आपके लिए पढ़ूँगा गलतियों उसका पाँच, बाईस और तेईस। गलतियों उसका पाँच, बाईस और तेईस। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, परात्मा का फल प्रेम, आनंद, शांति, धीरज और दया, भलाई, विश्वास, नम्रता। यहाँ पर आ गया वो नम्रता और संयम है। ऐसे ऐसे कामों के विरोध में कोई व्यवस्था नहीं है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये एक पवित्र आत्मा का फल है और ये प्रभु यीशु मसीह का स्वभाव भी है। जो नम्रता था है वो प्रभु यीशु मसीह का स्वभाव भी था। फिलिप्पियों उसका दूसरा अध्याय और पांचवें पद में हमने देखा पिछले एपिसोड में। ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे कि क्या प्रैक्टिकल टिप, कुछ प्रैक्टिकल प्रायोगिक रूप से हम देखें कि एक विनम्र स्वभाव का व्यक्ति उसके जीवन में क्या क्या आशीष आ सकती है, इसके क्या क्या फायदे हैं। अब जब भी आप कोई दवाई लेते हैं तो आप जरूर पहले देखना मांगते हैं, भाई इसका क्या क्या फायदा मेरे जीवन में होगा, और तभी हम कोई दवाई उसको लेते हैं। ठीक उसी प्रकार से हमें विनम्र क्यों बनना है? ठीक है, प्रभु यीशु मसीह ने कहा और हमें प्रभु यीशु मसीह की आज्ञाओं का पालन करना, लेकिन उसका एक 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 मतलब भी है, एक परिणाम भी है जो परमेश्वर चाहता है कि हम आशीषित हों। हमने पिछले एपिसोड में देखा था पहला पतरस और उसका पाँच अध्याय पांचवें पद में कि परमेश्वर दीनों पर, विनम्र लोगों पर क्या करता है? अपना अनुग्रह देता है। उसका अनुग्रह, ही गिव्स हिज ग्रेस, अपना अनुग्रह उन लोगों पर डालता है जो विनम्र होते हैं, जो नम्रता से भरे रहते हैं, जिनमें दीनता की भावना आ, मिलती है। और यही परमेश्वर आपसे और मुझसे चाहता है। तो पहली बात हम देखेंगे कि आ, क्या टिप है। आ, वो ये है कि पहली बात हम देखते हैं, परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर देता है जब हम विनम्र होते हैं, जब हम दीन होते हैं। वो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करता है, हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर भी देता है। अब मैं आपके लिए पढ़ूंगा पुराने नियम से बहुत ही अच्छा सटीक बाइबल का वचन जो हमारे लिए बड़ा प्रैक्टिकल रूप से दिया गया है। दूसरा इतिहास और उसका सात अध्याय चौदह पद। दूसरा इतिहास उसका सात अध्याय और चौदह पद। यहाँ पर परमेश्वर की एक प्रॉमिस है, एक प्रतिज्ञा है जो हम विश्वासियों के लिए है कि यदि हम नम्र बने, दीन बने, विनम्र बने, हलीम बने या हम्बल हो, तो परमेश्वर हमारे लिए क्या करेगा? सुनिए, तब यदि मेरी प्रजा के लोग जो मेरे कहलाते हैं दीन होकर प्रार्थना करें, सुनिए साहब, दीन होकर प्रार्थना करें और मेरे दर्शन के खोजी होकर अपनी बुरी चाल से फिरें, तो मैं स्वर्ग में से सुनकर उनका पाप क्षमा करूंगा और उनके देश को ज्यों का त्यों कर दूंगा। ठीक है, यदि मेरे प्रजा के लोग जो मेरे कहलाते हैं, विश्वासी लोग, दीन होकर प्रार्थना करें और मेरे दर्शन के खोजी होकर अपनी बुरी चाल से फिरें, तो मैं स्वर्ग में से सुनकर उनका पाप क्षमा करूंगा, उनके देश को ज्यों का त्यों कर दूंगा। तो देखिए, अगर हमें प्रार्थना का उत्तर चाहिए तो साहब हमें क्या होना है? विनम्र होना है, दीन बनना है। ये परमेश्वर का एक प्रतिज्ञा है आप लोगों के लिए और मेरे लिए। ये फ़ायदा है, दीनता का फ़ायदा है, हमारे लिए फ़ायदा है भाई। परमेश्वर की आशीष हम पर बनी रहेगी। अच्छा, मैं और दूसरे पदों को हम यहाँ पर देखेंगे जो पाया जाता है कि अगर लूका रचित सुसमाचार में हम देखें अठारहवां पद, अठारहवां अध्याय और तेरह और चौदह पद में क्या लिखा हुआ है, मैं पढ़ूँगा नहीं लेकिन मैं बता दे रहा हूँ कि भाई दो लोग प्रार्थना करने गए थे आ, मंदिर में। एक तो सीधा अंदर तक चला गया, जो फारसी था, अंदर तक गया और उसने अपना बखान शुरू कर दिया। लेकिन दूसरा व्यक्ति जो था, जो शायद यहूदी नहीं था, वो अंदर जाने के लायक भी नहीं समझा अपने आप को। बोला मैं तो इतना पापी हूं, मैं कैसे अंदर जा सकता हूं। उसने बाहर डेवड़ी में खड़ा होकर के प्रभु से प्रार्थना किया, प्रभु मुझ पापी पर दया कर। उसने प्रार्थना मांगी। आपको पता है प्रभु ने क्या कहा? जो डेवड़ी पर खड़ा था प्रार्थना किया, उसकी प्रार्थना सुनी गई। क्यों? क्योंकि उसने दीनता के साथ अपने आप को दीन कर दिया प्रभु के सामने, हम्बल किया। और दूसरे की प्रार्थना नहीं सुनी गई। जब घमंड आता है तो परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं को नहीं सुनेगा, लेकिन विनम्र है तो ये उसकी आशीष है। फिर हम देखते हैं कि जो एक और आशीष परमेश्वर हमारे हमें देता है, वो है हमारे संबंधों को और अच्छा बनाता है। अगर हमारे दो लोगों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता है, टकराव की स्थिति होती है, हम एक दूसरे को देख नहीं पाते हैं, आंखों से आंख नहीं मिला पाते हैं, बातचीत नहीं कर पाते हैं, और जाते शायद एक ही चर्च में हैं, लेकिन एक दूसरे से हम मिलते जुलते नहीं, क्योंकि दोनों के बीच में खटास है, एक कांटा, एक दीवार है। खैर, दीनता इसको दूर करता है, विनम्रता इसको दूर करता है। कैसे? यदि मैं अपने आप में विनम्र बनूं और उससे जाकर के कहूं और उसकी भाई मैं तेरे से प्यार करता हूं, ओके, मैं ये सब कुछ अपना घमंड भुला कर कि चलो हम फिर से मिल जाते हैं, हमारे जीवन, मेरे जीवन में देख कोई पाप है तेरे विरुद्ध मैंने किया, मैं अपने आप को हलीम करता हूँ, अपने आप को दीन करता हूँ। देखिए साहब, मैजिक, मैजिक नहीं, पवित्र आत्मा का कार्य ये होता है। इफिसियों की पत्री मैं आपके लिए पढ़ूंगा इसी से संबंधित। इफिसियों की पत्री और उसका चार अध्याय इकतीस और बत्तीस पद। इफिसियों उसका चार अध्याय इकतीस और बत्तीस पद, देखिए क्या लिखा हुआ है परमेश्वर के वचन में हम देखेंगे। यहाँ लिखा हुआ है, सब प्रकार की कड़वाहट और प्रकोप और क्रोध और कलह और निंदा सब बैरभाव समेत तुमसे दूर किए जाए। एक दूसरे पर कृपालु, करुणामय, और जैसे परमेश्वर ने मसीह में तुम्हारे अपराध क्षमा किए, वैसे ही तुम भी एक दूसरे के अपराध क्या करो? क्षमा करो। और जब हम एक दूसरे के अपराध को क्षमा करेंगे तो साहब टकराव की स्थिति का सवाल ही नहीं, हम मेल जोल खाएँगे और एक एकता में बने रहेंगे। तो विनम्रता क्या लाता है? हमारे जीवन में मेल मिलाप की आशीष लाता है। यदि हम घमंडी बने, नहीं उसको पहले माफी मांगना चाहिए, मैं क्यों माफी मांगू, उसने बोला उसकी गलती, मैं क्यों अपने आप को नीचे दिखाऊं, नहीं। परमेश्वर की दृष्टि में ये मेरा पहला कर्तव्य बनता है, यदि कोई भी कॉन्फ्लिक्ट है तो ये मैं पहले जाकर के उसको सुधारूं, चाहे दूसरा करे ना करे वो अलग बात है, उसके लिए हम जिम्मेदार नहीं हैं। लेकिन जब भी हम कॉन्फ्लिक्ट के समय में या टकरार के समय में या कुछ एक दूसरे के बीच में जो खटास है, यदि मैं अपने आप को हलीम, नम्र, विनम्र न बनूं, दीन न बनूं, तो हम कभी भी मेल मिलाप की भावना नहीं रख सकते हैं। तो परमेश्वर का वचन कहता है मेल मिलाप चाहिए तो अपने आप को विनम्र बनाइए, दीन बनाइए, एक दूसरे से माफी मांगे साहब, माफी मांगे, एक दूसरे से माफी मांगे, यही तो बात है। परमेश्वर का वचन तो यही कहता है। अच्छा, फिर अगर हमारा कभी कभी तकरार अन्य जातियों से होता है जो प्रभु में नहीं है, और वो बड़े क्रोध में आ सकते हैं, भाई तुम ये क्या बता रहे हो हमें प्रभु के बारे में, ये वो, लेकिन हमें वैसा क्रोध ही नहीं होना, विनम्रता से हमें उसको झेलना है। तो परमेश्वर हमें सहायता करता है जब हम विरोधियों के साथ हैं जो प्रभु यीशु मसीह को नहीं चाहते, हाँ, तो हमें इस पर ध्यान देना है। दूसरा तिमोथी उसका दूसरा अध्याय, दूसरा तिमोथी उसका दूसरा अध्याय और उसका 25 पद मैं देखता हूं यहां पर, हाँ 25 पद है। देखिए क्या लिखा हुआ है 25 पद में। यहां लिखा हुआ है, चौबीस पद से मैं आपके लिए पढ़ूंगा, चौबीस पद, विशेष करके पच्चीस पद है। और प्रभु के दास को झगड़ालू नहीं होना चाहिए भाई, हैं जो प्रभु के लोग हैं, अरे हम ही झगड़ा करते रहेंगे तो विरोधियों अन्य जातियों में और हम में फर्क ही क्या है, नहीं है ना। तो हमें झगड़ालू नहीं होना चाहिए। हाँ, सो प्रभु के दास को झगड़ालू नहीं होना चाहिए, पर सबके साथ कोमल और शिक्षा में निपुण, कोमल और शिक्षा में निपुण और सहनशील हो। सहनशीलता की गुणवत्ता जरूरी है। और विरोधियों को नम्रता से समझाए, ये बात आ गई।
जो हमारा विरोध करते हैं, बाइबल का विरोध करते हैं, हमारे लिए उल्टी सीधी बातें बोलते हैं, परमेश्वर के वचन के बारे में उल्टी सीधी बातें बोलते हैं, तो हमें नम्रता से समझाना है। क्या जाने परमेश्वर उन्हें मन फिराव का मन दे कि वे भी सत्य को पहचान सकें। तो यहाँ पर हम देखते हैं प्रियो कि विनम्रता हमें परमेश्वर के वचन के जो विरोधी हैं उसको, उसमें विजय प्राप्त करने के लिए नम्रता बहुत इम्पोर्टेंट, आ, बात होती है। सो जब भी कोई अगर आपसे गुस्सा होता है और उल्टी सीधी बातें सुनाता है तो कोई बात नहीं, हमें वैसा नहीं होना है। हमें अपने आप को दीन करना है, हम्बल करना है, परमेश्वर के सम्मुख विनम्र बनना है, ताकि वो हमारी इस गुणवत्ता को देखकर ही शायद सोचे, यार मैंने उसको इतना बुरा भला कहा, लेकिन वो फिर भी नम्रता से मुझे बताता रहा है ना। तो ये एक और परमेश्वर की आशीष हमें मिलती है जब हम विरोधियों का सामना नम्रता से करते हैं। आगे बढ़ेंगे और क्या हमें विनम्रता से करना है। अब जैसे कभी-कभी क्या होता है कि लोग हमारे विश्वास के बारे में पूछते हैं, भाई आ, परमेश्वर कौन है, मैं तो परमेश्वर पर विश्वास नहीं करता, तुम बताओ कौन है, या आ, बाइबल तो परमेश्वर का वचन नहीं है, ऐसे ऐसे कुछ बातें आ, बाइबल के खिलाफ शायद बोलें या प्रश्न उठाए, ये बताइए ये कैसे होगा। तो हमें उस समय भी उतावली हो करके या एक्साइटमेंट में होकर के जवाब नहीं देना है, भाई तू अपने आप को क्या समझता, मैं बताता परमेश्वर का वचन ही कहता। नहीं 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 नहीं, बोलने का एक तरीका होता है, समझाने का एक तरीका होता है। हमारा बोलने की जो आवाज़, जो टोन है, वो नम विनम्रता से भरी रहे साहब, तब तो बात बनती है। ये भी बहुत ज़रूरी है। मैं आपके लिए पढ़ूंगा पहला पतरस तीन पंद्रह। पहला पतरस तीन पंद्रह क्या लिखा हुआ है? जब भी हम किसी भी आ, आ, व्यक्ति को जवाब दें तो बड़े विनम्र हो के साथ, बड़े प्रेम के साथ हम समझाएं, गुस्से में नहीं या उतावलेपन से नहीं। यहाँ लिखा हुआ है पहला पतरस तीन पंद्रह, पर मसीह को प्रभु जानकर अपने अपने मन में पवित्र समझो, और जो कोई तुम्हारी आशा के विषय में कुछ पूछे तो उससे उत्तर देने के लिए सर्वदा तैयार रहो, परंतु नम्रता और भय के साथ। यहाँ पर दो शब्द आए हैं, परंतु जब भी हम जवाब दें, परंतु नम्रता बहुत इंपॉर्टेंट, बड़े विनम्र होकर के, नम्रता के साथ और परमेश्वर का भय मानते हुए हमें उन्हें उत्तर दे, जवाब, उल्टा जवाब ना दें। हमारी जो आवाज़ है वो खराश ना हो, गुस्से वाली ना हो, इरिटेशन वाली ना हो, झुंझलाहट वाली ना हो। जब हम किसी को, किसी के प्रश्नों का उत्तर देते हैं, प्रेम से, नम्रता से और परमेश्वर के भय के साथ हम उन्हें उत्तर दें। ठीक है, तो ये भी देखें। और एक और बात मैं आपको बताना माँगता हूं कि जब विनम्र हम होते हैं तो हमारे जो संबंध हैं वो और मजबूत होते हैं, पक्के होते हैं। अब पहली शताब्दी की जो कलीसिया थी, प्रेरितों का, प्रेरितों के काम उसका दूसरा अध्याय और चवालीस पैंतालीस पद में क्या लिखा हुआ है? वो इतने जुड़े थे, इतने पक्के थे, सब एक दूसरे की सहायता करते थे, नम्रता परमेश्वर के भय से भरे थे। तो ये नम्रता हमें एक दूसरे के साथ मजबूती का कारण भी देती है आत्मिक रूप से। कुछ पदों को मैं आपके लिए पढ़ूँगा। इफिसियों उसका चार अध्याय, इफिसियों उसका चार अध्याय और दो पद क्या लिखा हुआ है? अर्थात सारी दीनता, देखिए शब्द पहले आया, और नम्रता सहित और धीरज धरकर प्रेम से एक दूसरे की सह लो और मेल के बंधन में आत्मा की एकता रखने का यत्न करो। कितना बढ़िया है। सारी दीनता और नम्रता सहित धीरज धरकर प्रेम से एक दूसरे की सह लो। यही तो है नम्रता की ब्लेसिंग, आशीष। वो हमें मजबूत बनाता है, मच्योर बनाता है, परिपक्व बनाता है। एक और पद पढ़ेंगे हम, कुलुस्सियों उसका तीन अध्याय बारह पद, तीन अध्याय बारह पद, कुलुस्सियों की पत्री उसका तीन अध्याय बारह पद, यहाँ लिखा हुआ है, इसलिए परमेश्वर के चुने हुओं के समान जो पवित्र और प्रिय है, बड़ी करुणा और भलाई और दीनता, वही आ गई ना, दीनता, विनम्रता और नम्रता और सहनशीलता धारण करो। और यदि किसी को किसी पर दोष देने का कोई कारण भी हो तो भाई एक दूसरे की सह लो और एक दूसरे के अपराध क्षमा करो, जैसे प्रभु ने तुम्हारे अपराध क्षमा किए वैसे ही तुम भी करो। क्या बात है, बिल्कुल सही बात परमेश्वर के वचन में लिखा हुआ है। यदि हम एक दूसरे के संबंध को मजबूत बनाना मांगते हैं, एक दूसरे के साथ परमेश्वर के भय में परिपक्व होना मांगते हैं, तो विनम्रता इसमें बहुत वो मजबूती का जोड़ जिसे कहते हैं ना, कभी ना अलग करने वाला, ये विनम्रता हमें मजबूत करेगा। कितना अच्छा यहाँ पर परमेश्वर का वचन लिखा हुआ है आपके लिए और मेरे लिए। एक और पद मैं आपके लिए पढ़ूंगा कि जब हम परमेश्वर का वचन सुनते हैं तो बड़ी नम्रता के साथ, विनम्रता के साथ परमेश्वर के वचन को हम लें। पढ़ते हैं याकूब की पत्री उसका पहला अध्याय, याकूब उसका पहला अध्याय और उसका 21 पद। सुनिए क्या लिखा, इसलिए सारी मलिनता और बैर भाव की बढ़ती को दूर करके, उसको फेंक करके, उस वचन को नम्रता से ग्रहण कर लो। परमेश्वर के वचन को नम्रता से ग्रहण कर लो जो हृदय में बोया गया और जो तुम्हारे प्राणों का उद्धार कर सकता है। कितना बढ़िया लिखा हुआ है यहाँ पर परमेश्वर का वचन। जब भी हम परमेश्वर का वचन सुने तो डाउट, शंका, क्वेश्चन, कमेंट, इसको छोड़ करके नम्रता सहित, विनम्रता सहित, हम्बल होकर के उस वचन को पीते जाओ, पीते जाओ, खाते जाओ, अपने दिल, दिमाग, व्यक्तित्व, विवेक में भरते जाओ। यही लिखा हुआ है परमेश्वर का वचन, क्योंकि ये परमेश्वर का वचन है, मनुष्य का वचन तो है ही नहीं, है ना। तो इस बात का आप ध्यान दीजिए। अच्छा, एक और चीज मैं आपको बताना मांगता हूं। आपको पता दुनिया में सबसे बड़ा जो विनम्र व्यक्ति कौन था? सबसे दुनिया में सबसे ज्यादा, जी हाँ, शायद आपने सोच लिया होगा, वो था मूसा। गिनती की किताब, नंबर्स, गिनती की किताब और उसका बारहवां अध्याय तीन पद। सुनिए क्या लिखा हुआ, बारहवां अध्याय तीन पद। मूसा तो पृथ्वी भर के रहने वाले मनुष्यों से बहुत अधिक नम्र स्वभाव का व्यक्ति था, दीन व्यक्ति था। मूसा के बारे में लिखा हुआ है। आइए हम उस मूसा के समान, कितनी उसने परेशानियां झेली, क्या क्या उसने प्रॉब्लम आई, लेकिन विनम्र बना रहा। आखिर में मैं बताना मांगता हूं कि कैसे हम विनम्र बने रहे। पहली बात, पहली बात, आप परमेश्वर को सर्वोपरि प्रथम स्थान, प्रथम स्थान दे, बिना क्वेश्चन के, बिना किसी डाउट के, बिना किसी द्रोह भावना के। रोमियो की पत्री नौ अध्याय 21 और 22 रोमियो की पत्री उसका नौ अध्याय 21 और 22 में क्या लिखा हुआ है, सुनिए। क्या कुम्हार को मिट्टी पर अधिकार नहीं कि एक ही मिट्टी से एक बर्तन आदर के लिए और दूसरे को अनादर के लिए बनाए? कि परमेश्वर ने अपना क्रोध दिखाना, दिखाने और अपनी सामर्थ प्रकट करने की इच्छा से क्रोध के बर्तनों की जो विनाश के लिए तैयार किए गए थे, बड़े धीरज से सही, है? तो हम देखते हैं यहाँ पर कि परमेश्वर ये बताता है कि हे मनुष्य, भला तू कौन है जो परमेश्वर का सामना करता है? बीसवां पद। क्या गढ़ी हुई वस्तु गढ़ने वाले से कह सकती है, तूने मुझे ऐसा क्यों बनाया? क्या कुम्हार को मिट्टी पर अधिकार नहीं कि एक ही मिट्टी से एक बर्तन आदर के लिए दूसरे को अनादर के लिए बनाए? भाई परमेश्वर है वो, हम कौन है प्रश्न पूछने वाले? हमें दीन होकर के उसकी आवाज को सुनना है। हमारे पास कोई अधिकार नहीं है कि हम परमेश्वर से प्रश्न पूछे, कोई अधिकार नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। वो हमारा कुम्हार है। कभी आपने देखा दिया और मिट्टी के बर्तन कभी कुम्हार से प्रश्न पूछे? कभी नहीं। बिल्कुल वो कुम्हार के अधिकार में बने रहते हैं। आपको और मुझको भी ऐसे रहना है। दूसरी बात, किस प्रकार से हम दीनता विनम्रता को ग्रहण कर सकते हैं, वो है दूसरों को हम अपने से अच्छा समझे, जो कि डिफिकल्ट है लेकिन संभव है। फिलिपियों उसका दूसरा अध्याय तीन पद, फिलिपियों उसका दूसरा अध्याय तीन पद, स्वार्थ से या मिथ्या गर्व के लिए कुछ ना करो, पर दीनता से एक दूसरे को अपने से अच्छा समझो। कहने का मतलब दूसरे व्यक्ति मेरे से बहुत अच्छे हैं, अगर मैं ऐसी मानसिकता रखता हूं तो मैं विनम्र रहूंगा, क्योंकि परमेश्वर का वचन ये कहता है। चौथा पद, और हरेक अपनी ही हित की चिंता ना करे, वरन दूसरों की हित की भी चिंता करे। जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। सो प्रियो, हमने इस दूसरे एपिसोड में ये देखा कि क्या-क्या फल, आ, पवित्र आत्मा के जो विनम्रता से जुड़े हैं हमने देखा। साथ ही क्या परमेश्वर की आशीषें, आशीषें आती हैं जो व्यक्ति निम-, विनम्र होता है, और उसके साथ साथ हमने देखा कि कैसे हम विनम्र बन सकते हैं। परमेश्वर से आप प्रार्थना करें कि प्रभु अपनी महिमा के लिए मुझे विनम्र बना, make me a humble servant. परमेश्वर आपकी इसमें अगुवाई करें, मेरी भी अगुवाई करें।